दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला हूँ कि अगर कोई आपका परिचित वह लोन ले रहा है और फिर लोन लेने के लिए वह जिस भी बैंक से, जिस भी फाइनेंस कंपनी से लोन ले रहा है, वहाँ पर किसी गारंटर की रिक्वायरमेंट है और वह आपसे रिक्वेस्ट कर रहा है कि आप उसके लोन का गारंटर बन जाएँ, तो फिर यहाँ पर आपको किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए ताकि कल को अगर वह लोन ना चुका पाए तो आप मुसीबत में ना पड़े। अगर कोई भी व्यक्ति लोन लेने जाता है और फिर अगर उसका पेपर वीक होता है, उसका सिविल स्कोर सही नहीं होता है, बैंक को यहाँ पर शक होता है कि वह लोन की राशि चुका पाएगा, तो फिर इस सिचुएशन में बैंक यहाँ पर कंडीशन लगा देता है कि आप कोई गारंटर लेकर आइए। तो फिर अगर मैं एक एग्जांपल की मदद से आप लोग को समझाऊं, एक्स कोई आपका परिचित है और आप यहाँ पर वाई हैं और एक्स यहाँ पर बैंक से बिजनेस लोन लेता है और फिर आप उसके गारंटर बन जाते हैं और फिर कल को अगर वह लोन नहीं चुका पाता है और अगर बैंक यहाँ पर असफल रहता है, उससे लोन का रिकवरी नहीं कर पाता है, उसके पास कोई प्रॉपर्टी ही उतना नहीं है, तो फिर निश्चित ही आपकी यहाँ पर जवाबदेही बनेगी और आपको लोन चुकाना होगा। नहीं तो फिर यहाँ पर आपका भी सिविल स्कोर खराब होगा। कल को अगर आपको लोन लेने का ज़रूरत पड़ेगा तो फिर आपको यहाँ पर लोन नहीं मिलेगा। तो दोस्तों, अगर कोई भी आपसे रिक्वेस्ट करता है तो आप लोन का गारंटर सोच समझ कर बने। आप पहले देखें कि वह व्यक्ति किस प्रकार का है, वह कोई फ्रॉड किस्म का तो नहीं है, कल को लोन लेकर मुकर तो नहीं जाएगा, क्या वह लोन फिर चुकाने में समर्थ है या फिर नहीं है, उसका आप स्टेटस को चेक करें। अगर वह बिजनेस शुरू करने जा रहा है तो आप देखें कि उसका बिजनेस चल सकता है या फिर नहीं। आप पहले पूरे अच्छे से समझ लें, तभी आप किसी का गारंटर बने। मेरे समझ से अगर कोई आपका बहुत ही क्लोज है, जैसे कि अगर वह नहीं लोन दे पाता है तो आप दें, आप खुशी से दें। जैसे कि अगर आपका कोई भाई है, आपका बेटा है, आपके पिताजी हैं, इस तरह का अगर कोई आपसी रिश्ता है, कोई क्लोज रिश्ता है, तभी जाकर आपको लोन का गारंटर बनना चाहिए। लेकिन अगर कोई आपका दोस्त ही बोले कि चलो मैं कुछ पैसा दे देता हूँ, तुम मेरे लोन का गारंटर बन जाओ, तब भूल कर भी ऐसा नहीं करें। नहीं तो अगर कल को वह दिवालिया हो गया तो फिर यहाँ पर आप पर भी असर पड़ेगा, आपको भी परेशानी होगी। तो अगर कोई आपको बहलाता है, फुसलाता है, ब्रेन वॉश करता है, तो आप घबरा कर यहाँ पर किसी भी लोन में गारंटर नहीं बने, नहीं तो इसका खमियाजा आपको कल को भुगतना पड़ेगा। आप झूठ मूठ का परेशान होंगे। अगर आप खाने कमाने वाले व्यक्ति हैं और वह लोन नहीं देगा तो आपको यहाँ पर परेशानी होगी, साथ ही साथ आपके फैमिली भी परेशान होंगे। तो आप किसी का लोन का गारंटर बनने से पहले उसका प्रोफाइल को अच्छे से चेक कर लें, आप पहले अच्छे से सोच लें, समझ लें, और आप यह सोच कर चले कि अगर वह पैसा नहीं दे पाया तो फिर यहाँ पर आपको देना होगा। ऐसे यहाँ पर बहुत ही कम केसेज में ऐसा होता है कि गारंटर को पैसा देना पड़ा, जिसने यहाँ पर लोन लिया है, अगर वह लोन नहीं दे पाता है तो फिर उसका प्रॉपर्टी से यहाँ पर लोन का रिकवरी किया जाता है। लेकिन अगर उसके पास कुछ है ही नहीं तो फिर इस सिचुएशन में गारंटर को प्रॉब्लम हो सकता है। तो आप किसी भी लोन में गारंटर बनने से पहले अच्छे से सोच ले, समझ ले, तभी आप गारंटर बने। तो दोस्तों, मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपके मन में कोई भी सवाल है तो आप बेहिचक नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। और अगर आप हमसे सीधे जुड़ना चाहते हैं, फ़ोन से बात करना चाहते हैं, तो फिर आप हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लें। मेरा इंस्टाग्राम पर यूज़र नेम है Pritesh one five eight four. हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक आप अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें।